हाई फ्रेंट्स आल्लाइन एग्रिकल्चर क्लासेश के अफिसियल यूट्यूब चैनल पर आप सभी कहार्दिक स्वागत अभिन दन बंदन करता हूं आज का जहां लोग का डिसकेशन पॉइंट है यह आप देख सकते हैं यूपी कैटेट रिपोर्टिंग फाम कैसे फिल करे तो आएए आगे बढ़ते हैं अब यहाँ पर देख सकते हैं लिखा सरदार बल्लब भाई पटेल यूपी कैटेट रिपोर्टिंग और डॉक्मेंट वेरिफिकेशन फाम यहाँ पर पहले नंबर पर क्या दिया है आपका रोल नंबर इस बॉक्स में आपको रोल नंबर फि तो PAG भरिए PCB हैं बायो गूर्ब से तो आप PCB भरिए या फिर आप अधर सब्देक्ट से मैस हैं तो आप यहाँ पर PCM भरिए अराम से कोई दिक्कत ने लेकिन उसके पहले आप UG लिख दीजगा UG के बाद ड़ेस करके फिराप लिख शकते हैं उसके बाद आप नीचे दि ब्लाक लेटर में हम लोग सरदार बललब बाई पटेल को लिखते हैं यह जैसे उपर लिखा है सरदार बललब बाई पटेल तो इसी प्रकार से आपको ब्लाक लेटर में लिखना है फिर शेकेंड नमबर पे आपका दे रहा है फादर्स नेम इसमें चाहे तो आप ब्लाक सम्बर 2020 को आपकी कितनी year हो गई कितने months के हो गई और कितने दिन के हो गई आपकी DOB से आप इसको calculate करके यहाँ पर लिख दीचेगा फिर अब नीचे की तरफ आईए तो नीचे की तरफ क्या दे रहा है gender gender male है तो male बरिये female है तो female बरिये फिर category आपको यू आर है तो यू आर डालिए, UPBC है तो UPBC डालिए और HC है तो आप ऐसे category डाल सकते है फिर आपकी sub category में आपका defense question है तो defense person डालिए Freedom fighter है तो freedom fighter डालिए, PWD है तो PWD डालिए और give university imply है तो उसका यहाँ पर डाल करके और डायस करके उसका code डालना जरूरी है फिर पानचेँ नमबर पे देखिए नेम सब्हक्रार प्रीविछ एक्जामनेशन तो प्रीविछ एक्जाम्नेसन में आपने कोन सा exam qualify किया है तो यहाँ पर अभी 12 आपने pass out किया है तो यहाँ पर लिखेगा intermediate फिर आगे देरा percentage आप marks अब लिख ओजी पिए ओबराल जो आपकी GPA होती है यदि आप ओभी GPA है तो ओजी पिए फिल करिए अन्यता आपको marks यहाँ पर लब करना है फिर छटे नंबर पर देखे प्रिफ्रेंस आप प्रोग्राम या सब्जेक्ट कौन सा सब्जेक्ट आपको लेना है जैसे कि मान लिजी आपको पहले पर भरना है क्या BSC AG यदि आप BSC ले रहे हैं तो BSC BSC लिखेंगे तो BSC के बाद आप agriculture भर दीजिए BSC honors agriculture फिर सेकेंड पर यदि हार्टे कल्चर लेना चाहते हैं तो हार्टे कल्चर ले लीजिए फिर forestry लेना चाहते हैं तो यहाँ पर थार्ड वे फार्स्टी फिल कर लीजिए उसके यहाँ पर अभी आपको यदि आप पैड लेना चाहते हैं पैड सीट तो यहाँ पर अभी कोई फिल करने के आउसकता नहीं है अभी यहाँ पर नहीं आपको पैड सीट का नडीडी का काम आएगा यहाँ नहीं एन आराई का काम आएगा क्योंकि आज आपकी के दोरान आपको NRI और pad sheet के लिए कोई DD की आवस्षकता नहीं है फिर आपका देखिए details इसमें कौन-कौन से documents चाहिए तो documents आपके चाहिए online application farm जो की principal के द्वारा attested होना चाहिए तो yes आपको tick करना पड़ेगा फिर counseling later है आपके पास तो yes पर tick करना पड़ेगा high school की mark sheet और certificate ये दोनों सेम होगा क्योंकि आपने whatsapp पर comments किया था कि क्या हमें certificate और mark sheet दोनों अलग-अलग होती है क्या तो UP board में अलग-अलग नहीं होती फिर intermediate की बात करते हैं तो intermediate जो BSC agriculture की student है उनके final year की 12 वाली आपकी mark sheet यहाँ पर लगएगी आप 11 वाली नहीं लगाएंगे क्योंकि वहाँ पर mark sheet दिया रहता है certificate नहीं दिया होता है तो इसको आप S करना है फिर आपका graduation यदि है graduation msc के जो भी अभेरती है तो अपना pdc और degree या mark sheet अपना लगा दीजिए फिर आप यदि PhD के अभेरती है तो post graduation आपकी master degree वाली pdc और mark sheet transcript जो भी है आपके पास तो आप उस पर लगाकर S कर दीजिए अन्य तक कोई दिक्कत नहीं है इन्हों नई क्लिक करना है आपनों छोड़ दीजिएगा फिर आपका tc transfer certificate या आपका migration certificate है तो उस पर आप S कर दीजिए यह दिन नहीं है तो आपको क्या करना पड़ेगा एक एफिडेविट बनवानी पड़ेगी जिसमें लिखना जहां पर हमको university alert हो जाएगी फिर आपका ये character certificate जिसको cc कहते हैं फिर cast certificate की बात होती है तो ओभी certified issue यहां पर issue क्या दे रहा है तो issue आपका ये दे रहा है 31.03.2021 के पहले नहीं होनी चाहिए इसके बात की होनी चाहिए 31.03.2021 के बात की होनी चाहिए ये आपकी certificate तब आप ये दिया है तो yes कर दीजिए अन्य था no है तो no operators नहीं करना है चोड़ देना है इनको एक एफिडेविट दे देना है कि 20 दिन बात जमा कर देंगे ये application दे द फिर do missile आपका उत्तर प्रदेश का है तो yes कर दीजिए ये आपका निवास प्रवाण पत्र नहीं बना है तो कोई बात ना है documents वाली आप वीडियो जाकर देख लिजिए गा किसी पास जो भी documents नहीं है तो उसको किस प्रकार से solution करते हैं फिर certificate 14 नंबर आपका है तो 14 नंबर गैप एफिडेविट जिनका one year gap है two year gap है three year gap है तो ये अपना gap certificate जरूर बनवा के ले जाएए यदि नहीं है वहाँ पर जहाँ एक campus के अंदर एक इस्टे संडी की दुकान है चार नंबर गिट के अंदर आईएगा वहाँ पर आपको मिल जाएगी फिर आपका sport certificate है यदि आ फिर आपका नीचे यह 18 नंबर 18 नंबर पर दे रहाए यहाँ पर डीडी या फिर डीडी या receipt नंबर ते इसको कुछ नहीं करना है छोड़ देना है आपको यह नहीं भरना है फिर signature of candidate यहाँ पर आपका signature होगी फिर यहाँ पर दे रहाए right hand index finger impression यहाँ पर आपको फोटो में देख लिजे कौन सा उंगली का इसमें thumb impression करना है तो आईए फिर नीचे दिये किये office report यहाँ पर candidate इसको नहीं फिल करेंगे नीचे की जो सारे documents हैं इस पर आपके जो वहाँ पर seat alert हो जाएगी वो लोग अपना इसको फिल करेंगे आपको इसको touch नहीं करना है फिर यहाँ प पोटो को यहाँ पर चिपका दीजेगा यहीं पर आप रिपोर्टिंग हाल में आपको गम मिल लाएगा वहीं से जाकर आप चिपका लीजेगा फिर आप reporting लाइन में लग जाएगा जो यह sequence दिया है इसे sequence के अनुसार आप लगाएंगे अपनी सारे documents के फिर वहाँ पर आप रिपोर्टिंग करेंगे अब रही बात आपके DD की तो DD आप यहाँ पर देख सकते हैं DD किसमाद्यम से बना है तो यह किस नेम से बना है तो यहाँ पर देख लिजिए finance controller SBBPU80 merit और यहाँ पर code आप बागी जो आपका word आया है या digit आया है तो यह hidden हो गया है तो यह 5000 वाली ज मैंने अपने नाम से बनवा दिया है जिन लोगों को दिक्कत हो रही है तो वो हमसे संपर कर लेंगे बनवा दूँगा मैं कोई दिक्कत की बात नहीं है तो यह आपका किस नेम से बनेगी और यहाँ पर बात आप लोग कमेंट्स कर रहे थे कि किस माद्यम से बनेगा तो यह पर 5,000 वाली डीडी पर 25 रूपीज का चार्ज पड़ता है यानि टोटल आपको 5,025 रुपे पेमेंड करने होंगे इसके लिए फिर आपका नीचे देखिए 25,000 रुपे वाली जो डीडी है इसको आपका इस पर 2500 रुपे का चार्ज पड़ता है एक्स्टा चार्ज क्लियर य 27,10,2021 से लेकर 27,1,2022 तक यह आपका इलाओ रहेगा इस तीन महीने के टाइम इसको मिलता है थ्री मन्त के लिए तो थ्री मन्त के अंदर आपको थ्री मन्त के अंदर आप इसको रिटर्न कर सकते हैं और आपको उसी एकाउंट नंबर में वापस हो जागे या चहाँ पर अध को किसी भी अदर अभ्यरती को देना चाहते हैं यह बन जाएगा फिर आपको नीचे यहाँ पर देखें जैसे की मालिज मैंने यहां पर अपना नाम डला दिया था अपने में बन वान दिया है तो यह किसी भी अभ्यरती के नाम से बन सकता हैं और कोई दिक्दीं के बात नह उसके आपको चानकारी देदें कि जो आपका रिपोर्टिंग, रिपोर्टिंग टाइम आपको डिडी की आउसक्ता किसी भी डिडी वज्टिंग पड़ेगी दिन पड़ेगी तो इसके लिए आप परिशान नहीं गयां किल जाकर आराम से बिल्कुल वादेगी यह जो आपके documents हैं, यह सारे documents की local photocopy जो होगी, आपको उस पे self-attested करना होगा, self-attested का मतलब आपको वहाँ पर जैसे आपका signature हो जाएगी, सारे documents पे, और फिर यहाँ पर देरा only for BBSC के जो भी अब भेरती हैंगे, जो BBSC लेना चाहते हैं, यह अपना subject के according, intermediate, टेल पर जो भी आपका marks होगा, यहाँ पर physics का, chemistry का, biology का और English का, यहाँ पर mark आपको percentage fill करना होगा, I hope पूरी आपको declare समझ में आ गई होगी, यदि अन्य कोई भी समझ से हो रहा है, तो आप हमें comment box में बताईए, और सबी लोग WhatsApp ग्रूप में add हो जाईए, क्योंकि WhatsApp ग्रूप में सारे notification आपको सरोप्रतम प्राप्त हो जाते हैं, thank you.